नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput केस में एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। जी हां, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput केस में दोस्तों Rhea चक्रवर्ती का भी हाल ही में फ़ोन खंगाला गया और उसमें काफ़ी सारी बातें सामने आई हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो Rhea चक्रवर्ती और Sushant Singh Rajput की चैट सामने आई है, जिसे देखने के बाद CBI पूरी तरह से हक्का बक्का है। और इसके अलावा Rhea चक्रवर्ती ने जिस नाम से Sushant Singh Rajput का नंबर सेव कर रखा था वो भी काफ़ी कन्फ्यूज करने वाला है, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि Rhea चक्रवर्ती और Sushant Singh Rajput बेहद ही करीब रहते थे और वो दोनों एक दूसरे के बारे में सब कुछ जानते थे, लेकिन बावजूद इसके Rhea चक्रवर्ती Sushant Singh Rajput के नाम को अपने से दूर रखना चाहती थी और वो साथ ही साथ Sushant Singh Rajput के नाम को छुपाना चाहती थी। और ये सब कुछ पता चला है Rhea चक्रवर्ती के फ़ोन को खंगालने से। जी हाँ, आपको बता दें कि Rhea चक्रवर्ती ने Sushant Singh Rajput के नाम को अपने मोबाइल में किसी और नाम से सेव करके रखा था और जब इसके मोबाइल को देखा गया तो CBI भी देख करके पूरी तरह से हैरान रह गई और Rhea चक्रवर्ती से इसके लिए इंक्वायरी की जाएगी कि आखिर Rhea चक्रवर्ती ने किसी और नाम से Sushant Singh Rajput का नंबर क्यों छुपा रखा था और आखिर वो किससे इस नाम को छुपाना चाहती थी। मैं आपको बता दूं कि Rhea चक्रवर्ती ने सुशांत के नाम की जगह श्रुति नाम लिख रखा था, जहां पर Rhea चक्रवर्ती दिखाना चाहती थी कि Rhea चक्रवर्ती किसी महिला से बात करती है, लेकिन दोस्तों वो नंबर Sushant Singh Rajput का था। और जब CBI ने ये सब कुछ देखा तो CBI भी पूरी तरह से सन्न रह गई है। आपको बता दें कि Rhea चक्रवर्ती के ऊपर Sushant Singh Rajput केस में कई तरह के आरोप लगे थे। सबसे बड़ा आरोप यही था कि Rhea चक्रवर्ती ने Sushant Singh Rajput को ख़त्म किया और दूसरा बड़ा आरोप यह था कि Rhea चक्रवर्ती ने अपने भाई शौविक चक्रवर्ती के साथ मिलकर के Sushant Singh Rajput को ड्रग्स भी दिया था। अब दोस्तों, आने वाले दिनों में CBI और एनसीबी एक बार फिर से Rhea चक्रवर्ती से बहुत जल्द आप देखेंगे कि पूछताछ करने वाली है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि एनसीबी ने Rhea चक्रवर्ती को साफ साफ कहा है कि Rhea चक्रवर्ती अभी कहीं पर भी बाहर नहीं जा सकती है और साथ ही साथ एनसीबी लगातार Rhea चक्रवर्ती के पीछे पड़ी हुई है। आपको बता दें कि Rhea चक्रवर्ती के खिलाफ एनसीबी ने अभी हाल ही में एक लंबी चौड़ी चार्जशीट दायर की थी और उम्मीद की जा रही है कि Rhea चक्रवर्ती के खिलाफ जो चार्जशीट दायर की गई थी बहुत जल्द अब एनसीबी उसको सुप्रीम कोर्ट में पेश करेगी। और दोस्तों, इसके बाद Rhea चक्रवर्ती की परेशानी एक बार फिर से बढ़ेगी और निश्चित तौर पर हम ये कह सकते हैं कि Rhea चक्रवर्ती एक बार फिर से बहुत जल्द जेल जाने वाली है। आपको बता दें कि Rhea चक्रवर्ती को एनसीबी ने यह भी कहा है कि वो हर महीने के पहले सोमवार को एनसीबी दफ्तर में जाकर के वहां पर अपनी हाजिरी लगाएगी, क्योंकि एनसीबी को शक है कि कहीं Rhea चक्रवर्ती वहां से भागने की कोशिश ना करे और इसी वजह से एनसीबी ने लगातार Rhea चक्रवर्ती पर अपनी नजरें गड़ाए हुए हैं। आपको बता दें कि Rhea चक्रवर्ती के साथ साथ शौविक चक्रवर्ती पर भी एनसीबी की नजरें हैं। तो इन लोगों को एनसीबी ने जो चार्जशीट दायर किया था उसमें मुख्य आरोपी घोषित किया है। इसके साथ साथ बॉलीवुड के और भी तमाम अभिनेता हैं जिनके ऊपर दोस्तों एनसीबी ने ड्रग्स केस में कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं और कहा है कि ये सभी वो नेता हैं जो कि ड्रग्स लेते हैं और साथ ही साथ इनका Sushant Singh Rajput केस में किसी भी तरह से रिलेशन हो सकता है और इनका भी कुछ ना कुछ लिंक हो सकता है। तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि Rhea चक्रवर्ती की परेशानी एक बार फिर से बढ़ने वाली है और निश्चित तौर पर हम ये कह सकते हैं कि अब एनसीबी जब इंक्वायरी करेगी तो Rhea चक्रवर्ती एक बार फिर से जेल जाने वाली है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।